तो आप सबी लोग आशा करते हैं आप सब लोग बहुत अच्छी होंगे आज की वीडियो में मैं आपके साथ स्टेयर करूंगी बैरी इजी मेकप लोग फॉर बिगनर्स यानि जिनको बिलकुल भी मेकप निस आता है वो लोग कैसे मेकप कर सकते हैं तो बने रहे हैं मेरे पहले मुशूराइज करने आप जो आपको पसंत है मुश्षिराइजर आप उससे पनी पेस को पहले अचे से मुश्षिराइज कर लिए जये इसके बाद मैं अपने लिपस पे लिपढम लगा लूगी इसके बाद मैं मेरी फेवरेट बी-वी स्पिन स्क्रीम यूज अब इसके बाद मैं ओलीविया की मेकप इस्टिक यूज़ करूंगी जो की मेरा शेड है इसमे 05 टच अंड ग्लो अब इसके बाद मैं फ्लेक्मी की फाउंडेशन यूज़ करूंगी अब इसी ब्यूटी ब्लेंडर के हल्प से पूरे पेस्ट में ब्लेंड करूंगी अब इसके बाद में अपनी आइब्रो इसके बाद मैं अपनी आइमेकप करूंगी अपनी ड्रेस के साब से लाइप पिंग कलर रोंगी इसको अची से ब्लेंड करूंगी है मैं बेस में लाइट पिंक यूज किया है अब मैं कॉनर में डार्क पिंक यूज करूंगी अब इसके बाद में और आईलाइनर लगा लूगा लूगी एसके बीन इचह प्राइलहोंगी प्हले नहीं मैं लाइड के नहीं राया लाइनर त दॉनछे लाएज में लगा लोगी निचया काचर लगांगी पहले मैं मश्कार अप्लाइ करूंगी पूस करूंगी जहां मेरे थोड़े स्पाट्स दिखें मैं उसकी पूस को बोलीविया मेकप स्टिक से सील करूंगी मैं काउंटूर पैलेट से काउंटूरिंग करूंगी अब इसके ब्लेंडर से ब्लेंडर से ब्लेंड करूंगी अच्छे से ब्लेंड कर लिया है अब इसके बाद मैं रश्यूज करूंगी करकर लाइट लाइट प्लेशर करें और हाइलाइट करूंगी चीक बोन को अब इसके बाद मैं रश्यूज करूंगी अब इसके बाद मैं रश्यूज करूंगी मेरा मेकप कंप्लीट हो चुका है और मैं अपनी ड्रेस के कॉर्डिक एक बाइट कलर के परल की हलकी सी जोल्री बहन लिए आप भी जिन लोगों को बिल्कुल भी मेकप नहीं आता है वह इस तरीके से मेकप ट्राय कर सकते हैं और एक अच्छा सा लुक क्रियेट कर सकते हैं अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजी और कमेंट बॉक्स में जुरूर दाइए आपको मेरा मेकप कैसा लगा पतक के लिए बाइट